रजिस्ट्रेशन नंबर में और जो SSC के द्वारा जो एडमिट कार्ड जारी किया गया है उसको थोड़ा सा सत्यापन कराया जाएगा कि आप ही सही बंदे हैं या नहीं, ठीक है। उसमें आपका हो सकता है आईडी कार्ड देखें, जैसे कि आधार कार्ड हो गए, ठीक है। उसके बाद आपका जो एडमिट कार्ड jssc द्वारा जारी किया गया है उसको चेक किया जाएगा। उसके बाद आपको जो है दोस्तों एक ग्रुप के साथ आपको अंदर भेज दिया जाएगा, यानी ग्राउंड पे आपको ले जाया जाएगा। ग्राउंड ले जाने के बाद आपको एक जगह बैठा दिया जाएगा। दौड़ के लिए तैयार कराने से पहले आपको वहाँ ज़रूरी बातें बता दिया जाएगा, जैसे कि आपका इतने मीटर का ट्रैक है, आपको इतने राउंड दौड़ने हैं, आपको इस तरह से दौड़ने हैं, जो भी वहाँ पे आवश्यक चीज़ें होंगी वो आपको बता दिए जाएंगे। एक बात मैं यहाँ आपको कह देना चाहता हूँ कि चूँकि jharkhand स्टेट का पुलिस है, jharkhand स्टेट लेवल का पुलिस है, तो वहाँ के जो भी पुलिस पदाधिकारी, पुलिसकर्मी या फिर जितने भी आदमी डेप्यूटेड रहेंगे वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लड़कों को मोटिवेट करते हैं, उनका कोऑपरेट करते हैं। तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अगर आपसे कुछ मिस्टेक भी होती है तो शालीनतापूर्वक आप उसको रखें, उनके द्वारा जो है आपको बेहतर तरीके से समझाया जाएगा, ठीक है। बात उसके बाद आती है कि आपका रनिंग स्टार्ट किस किस तरह से होता है। तो देखिए, रनिंग स्टार्ट करने के लिए ग्रुप में छोड़ा जाएगा, लेकिन बहुत ही छोटे ग्रुप में, ठीक है। ऐसा भी नहीं होगा कि धक्का मुक्की हो जाए। उसके बाद आपका रनिंग स्टार्ट हो जाता है, आप वहाँ से दौड़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जिस जगह पे बैनर लगा दिया जाता है, जैसे इस तरह से समझ लीजिए कि ये गेट है, आपको यहाँ से गुजरना है, ठीक है, क्योंकि आपके बॉडी पर चिप डिटेक्टर लगा हुआ है, जिप लगा हुआ है और इस पर बहुत सारे डिटेक्ट करने वाले इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो है वो लगे होते हैं। तो आपको यहाँ से होते हुए गुजरना है। आपको सपोज कीजिए यहाँ से, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ से, यहाँ से आपको ऐसे करके छोड़ा जा रहा है और आपको एक राउंड पूरा करने के बाद आपको फिर से यहीं से गुजरना है और यही प्रक्रिया आपको टोटल 25 बार रखने हैं, ठीक है। इस तरह से आप अपना राउंड को कंप्लीट करिएगा। हाँ, एक बात आती है यहाँ पे कि इस जगह पे आने के बाद क्या चीप को डिटेक्ट करवाने के लिए हमको खड़ा रहना होगा, पैदल चलना होगा या फिर अपना दौड़ चाल में निकल जाना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आने के बाद आपको ना तो रुकना है और ना ही पैदल चलना है। आप जिस रफ्तार में आ रहे हैं आप उसी रफ्तार से निकल जाएं, ठीक है। हो सकता है यहाँ भीड़ लगे, कुछ आदमी को समझ में ना आए, कुछ भाई को समझ में ना आए और वो ये सोचे कि हमारा डिटेक्ट कर ले, तो आपको उनको काटते हुए आगे निकल जाना है। ऑटोमेटिकली उस जगह को जितना स्पेस वहाँ पे दिया जाता है मैक्सिमम उस स्पेस को ऐसा कवर किया जाता है कि उस उस स्पेस से आप कहीं से भी पार हो आपको डिटेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो अगर आप अपनी रफ्तार को बना के वहाँ से अगर आप पार हो जाते हैं तो आपको डिटेक्ट कर लिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप वहाँ से पार होते चल, चले जाएंगे, वहाँ पे आप रुकेंगे नहीं, नहीं तो रुकने से क्या होता है कि वो डिटेक्ट नहीं कर पाता है। वो भी डिवाइस जो है वो मोशन वाले चीज़ को ही डिटेक्ट करने जैसा उनको फीचर उसमें दिया जाता है। तो वहाँ से आप इस तरह से चले जाएंगे, ठीक है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दीजिए। दोस्तों के साथ शेयर करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। बीच में कहीं पानी वानी पी सकते हैं कि नहीं। देखिए 10 किलोमीटर का रन है, आप इस रनिंग में आपका गला सूखेगा, थकावट होगा, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि पानी अंदर ना पिए, गला को भिंगा ले अपना ज़रूरत अनुसार और पानी को बाहर फेंक दे। कहीं कहीं आपको पानी की व्यवस्था मिलेगी ग्राउंड में। तो लड़कियां क्या करती हैं कि एक दो चक्कर चलने के बाद उन पैदल चलना स्टार्ट कर देती हैं। तो उन लोगों को भी यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग पैदल भी चलते हैं तो चूँकि आप लोग के पास भी सफिशियंट टाइम है, अगर आप निरंतर पैदल चलते हैं तब भी आप क्वालिफाई हैं, लेकिन एक अपना मैनेज करते हुए टाइम को कि आपको किस टाइम तक, ठीक है, आपको 12 या 13 राउंड लगाने हैं, उस टाइम को आप कैलकुलेट कर लीजिए, उसके बाद आप उसी के अनुरूप अपने चाल को रखें, ठीक है, कहीं दौड़े कहीं खींचे, इस तरह से अगर आप चलते हैं तो आप डेफिनेटली क्वालिफाई हो जाइएगा, ठीक है। 10 किलोमीटर का दौड़ है, इसमें बहुत ज़्यादा टेक्निक काम नहीं आता है। 10 किलोमीटर के रनिंग में अगर आप 60 मिनट अगर आप दौड़ देते हैं, चल देते हैं कंटिन्यूअस, अगर आप अपने मोशन रखते हैं अपने शरीर में, तो डेफिनेटली आप उसमें पास कर जाएंगे अगर आप 25 राउंड अगर आप उसमें दौड़ लेते हैं तो, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई विशेष टेक्निक काम नहीं आता है, आपका स्टेमिना ही आपको इसमें जीत दिलाएगा। तो इस तरह से अगर आप दौड़ने का प्रैक्टिस करते हैं तो आपको अभी तक अनुभव हो गया होगा कि आपको किस तरह से दौड़ने हैं, ठीक है। और वहाँ पर क्या होता है कि एक दूसरे को देखकर आपका थकावट थोड़ा कम हो जाता है, आप वहाँ पे मोटिवेट होके भी अपने दौड़ को पूरा कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ तक दौड़ हो जाता है। दौड़ होने के बाद आपको एक जगह बैठाया जाएगा, हालांकि आपको वहीं पर पता चल जाता है कि आप क्वालिफाइड हैं या नहीं हैं, क्योंकि आप खुद समझ जाते हैं कि हमारा 25 चक्कर हुआ कि नहीं। इस तरह से आपका दौड़ कंप्लीट होने के बाद आपको बता दिया जाएगा, या तो फिर आप खुद से भी आ, देख सक समझ जाइएगा कि हमने दौड़ क्वालिफाई किया है या नहीं किया है। ये बात का आभास आपको वहीं पर हो जाएगा। हालांकि jssc के द्वारा इसका फाइनल रिजल्ट कुछ दिन बाद अपलोड किया जाएगा, ठीक है, वो डिपेंड करेगा jssc के अपनी कार्यशैली पर, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि दौड़ कंप्लीट करने के बाद आपका क्या कराया जाएगा। सर्वप्रथम आप लोगों को दौड़ करने के बाद रेस्ट कराया जाएगा, ठीक है। रेस्ट कराने के साथ ही साथ आपका सबसे पहले उसमें हाइट नापा जाएगा और चेस्ट को नापा जाएगा, ठीक है। आपका वहाँ प्रक्रिया होगा और तब तक आपको ग्राउंड में ही रहना है, ठीक है। ग्राउंड से जाने की आपको इजाज़त नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो उसमें आपका आ, सबसे पहले आपका हाइट को मापा जाएगा। हाइट मापने के क्रम में भी अगर हल्का फुल्का माइनर मिस्टेक होता है तो वहाँ के पदाधिकारी और जो भी आदमी डेप्यूटेड रहते हैं उनसे ये बात होती है कि वो उनको पास कर देते हैं, क्वालिफाई कर देते हैं। हल्का फुल्का अगर आपका कमी होता है तो आप कर सकते हैं, आपको पास कर सकते हैं वे लोग, ठीक है। वहीं अगर सीना की बात आता है, सीना में भी अगर किसी को 5 सेंटीमीटर जो आफ्टर एक्सपेंशन बोलता है कि फुलाने के बाद आपको करने हैं, तो वहीं पर अगर आपका उसमें भी अगर आपका कुछ सेंटीमीटर की कमी होती है तो भी आपका दोस्तों वो समय देंगे। हो सकता है बोल दे कि जाइए डिप्स उप्स मार के आइए, थोड़ा 5 मिनट रेस्ट करके आइए और फुलाइए, ठीक है। या तो फिर आप घबरा गए होंगे, फुलाने नहीं सीखिएगा, तो वो लोग टाइम देंगे, आपको समय देंगे, आपको घबराना नहीं है, ठीक है। वे बहुत कोऑपरेटिव होते हैं, खास करके jharkhand के स्टेट में जितने भी स्टेट पुलिस के वहाँ पे कर्मी लगे रहेंगे उनको कोऑपरेट करना बहुत अच्छी तरीके से आता है। हम लोगों के दौड़ में भी हम लोगों ने देखा है कि बहुत आदमी को कोऑपरेट किया गया था, ठीक है। और इसके बाद दौड़ वगैरह कराए जाने के बाद आपका वेट वूट नापा जाएगा। तो हालांकि वेट इसमें मेज़र करने का कोई विशेष फैक्टर नहीं है, फिर भी एज अ मेजरमेंट आपका माप लिया जाएगा, मापा जा सकता है कि आपका वेट अभी कितना है, ठीक है। उसके बाद आपका चेस्ट का और ये सब दोनों क्वालिफाई होने के बाद जब सारा प्रोसेस हो जाएगा दोस्तों, तो आपको हो सकता है ग्राउंड से निकलने की अनुमति दे सकता है, या तो फिर आपको रोक के रखा जाएगा और उस दिन का जितने भी कैंडिडेट है सबको होने के बाद तक ही आपको वहाँ से छोड़ा जाए। ये उस समय डिपेंड करेगा कि वहाँ के जो ऑफिसर होंगे, जो उनका चार्ज में रहेंगे, जो भी एसपी वगैरह रहेंगे, ठीक है, वो उन साहब के द्वारा क्या निर्णय लिया जाता है। तो इसके बाद वहाँ से आप लोग को निकाल दिया जाएगा, आप लोग जा सकते हैं। उसके बाद आप लोगों का दोस्तों वो कुछ दिनों के बाद jssc के द्वारा रिजल्ट जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा। तो इतने सारे प्रोसेस होंगे उस दिन में, आपको बिल्कुल से भी घबराने नहीं है। हर एक स्टेप में आपको गाइडेंस मिलेगा, प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा कि आपको क्या करना है, क्योंकि वहाँ पे उपस्थित सभी बंदे नए होंगे, ठीक है, उनको गाइडेंस दिए बिना वे अपना कार्य को पूरा नहीं कर पाएंगे। तो आपको हर एक स्टेप में गाइड मिलेंगे और गाइडेंस के तहत ही आपको काम करना है, आपको कुछ उल्टा पलटा नहीं करना है, ठीक है। आप उसी तरह से जूता शूज़ अपना जो भी सामान है आप उसी तरह से लेके जाएंगे। हो सके तो अपने साथ एक अगर आपका सहयोगी होता है जिसको आप बाहर खड़ा कर सकें उनको लेके जाइए। अगर आप नहीं भी लेके जाते हैं तो वहाँ व्यवस्था रखा रहता है सामान वामान रखने का, ठीक है। तो इस तरह से वहाँ हर चीज़ व्यवस्थित रहता है, आप लोगों को गाइडेंस के तहत ही वहाँ सारा चीज़ दौड़ कराया जाएगा। घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। देखिए इसमें पहले दौड़ हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा आप लोगों को अवहेलना किया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर जो है वो निश्चित डेट में कुछ ही आदमियों को डेट बाय डेट डिसाइडेड किया जाएगा कि इस डेट में इतने कैंडिडेट को ग्राउंड में दौड़ कराया जाना है, ठीक है। कोशिश jssc का भी रहेगा, जहाँ तक उम्मीद है कि अभी चूँकि धूप के दिनों में दौड़ कराया जाना है तो जल्दी ही दौड़ का प्रोसेस जो है वो दोस्तों करा लिया जाए, ठीक है। फर्दर हम लोग देखते हैं कि क्या हो सकता है, jssc कितना टाइम को निर्धारित करती है और दौड़ने की क्रिया कब तक होती है, ठीक है। लेकिन आप लोगों को प्रिपेयर उसी तरह से होना है धूप में भी दौड़ने का। आजकल आप लोग जानते होंगे कि पाँच बजे के बाद छः बजे से पहले ही धूप निकल जाती है, ठीक है। और धूप आजकल सुबह से ही काफ़ी तेज़ होती है, ऊपर से आप तो रनिंग करने जा रहे हैं, आपको धूप जो है वो और तेज़ लगेंगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताना भूल गया, लास्ट में मैं आपको उसको बता रहा हूँ कि आपको अपने काउंटिंग को याद रखने के लिए आप अपने हाथ में नंबर एक से लेकर पच्चीस तक या तो लिख रखें, हो सके तो आप कोशिश कीजिए जेल पेन अपने साथ ले जाने के लिए। जेल पेन ही इसलिए क्योंकि जेल पेन जो है दोस्तों वो पसीना के साथ भी वो चलता है। जेल पेन का चलने का जो क्वालिटी होता है दोस्तों, अगर आपका हाथ भींगा भी हो तब भी वो हल्का मार्क हो जाता है। एक से पच्चीस तक लिखने के बाद हर एक राउंड पार करने के बाद जैसे ही आपका डिटेक्स डिटेक्शन हो जाता है, उस डिटेक्शन से आप समझ जाइएगा कि मेरा एक राउंड हो गया है। वहाँ से आने के बाद आप एक राउंड किसी भी समय काट लीजिए, दो राउंड काट लीजिए, तीन राउंड काट लीजिए, जैसा जैसा आपका राउंड पूरा होते जाएगा। और इस तरह से आपका पच्चीस राउंड होते होते आपका वो सारे कट जाएंगे। उसके बाद आप एक्स्ट्रा राउंड दौड़ लीजिए। अगर इसके साथ साथ एक और उपाय है कि आप अपने साथ चना, मटर या तो फिर बादाम के दाने, कुछ ऐसे दाने जो आपके हाथ को भारी भी ना लगे, आपको डिस्टर्ब भी ना करें, और वैसे दाने को आप अपने साथ में रख लें। उन दानों को आप हर एक चक्कर के बाद, ठीक है दोस्तों, वो दूसरे पॉकेट में फेंकते जाएं या तो फिर गिराते चले जाएं और अंतिम में आप देखेंगे तो आपके पास दाने नहीं बच रहे हैं। तो इस तरह से भी आप अपने काउंटिंग को याद रख सकते हैं। देखिए, दौड़ने के क्रम में आपका काउंटिंग भुलाना आपको स्वाभाविक स्वाभाविक हो सकता है, ठीक है। बहुत ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो अपना काउंटिंग भूल जाते हैं, तो अपने काउंटिंग को याद रखने के लिए वो इन वैकल्पिक विधियों को अपना सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आपको फिर से जय हिंद।